केडिये में करते हैं I am in किरन मेगाली किचिन में अपका अबका स्वाव गर्थ है और राज में आप मात मुझे हैं जो बनाकर रख सकते हैं राखी के अलबा भी सुवजrib कर सकते हैं ऐसे भी सब कर सकते क्यों कि त्वारो Almost 24 फिरम इन चोनी होता है और इसके अंदर एक उबला आलू मेश करके, इसमें क्या होगा हमारे दही का फ्लेवर आ जाएगा, फुरा सा नमक, नमक, जीरा, और आलू और पान का पत्ता, ये ठंडी ठंडी दही बना के आपको रख देनी है, अब दही आपकी रडी होची करते हैं, अब हम आते हैं मैं इंडियन स्क्रेट, इसके लिए मैंने लिए एक कटोरी बेशन, एक चम्मच चावल का आचा, दही हमारी रेडी हो गई है, बूंदी है, नमकीन है, और चट्नी है, और पान के पत्ते हैं, सबसे पहले हम लोग बेशन चावल के आठे में, दो चम्मच तेल का गरम तेल डालेंगे, यह मैंने आदा चम्मच नमा, आदा चम्मच लान मिट्स, और वन पिंच मैंने और इंच कलर लिया है, और इसके अंदर मैं डालूँगी, वन पिंच सोडा, और इसका पानी से पान की चाट वैसे तो यह बहुत अच्छी चाट होती है और साफी टेस्टी होती है लेकिन घर में बनाने में इसका फायदा बहुत पड़ता है कि पान के पत्ते रहते हैं और अपनको मैनत भी बिल्कुल नहीं है अच्छे से बैटर को मिक्स कर लेंगे यह चाट ऐसी है इसको आप बना के आप रख सकते हैं बस जब भी आपके गैस्ट आएं आप इनको सर्फ करें मारा बैटर बिल्कुल अच्छे से फ्लप्पी हो गया और इक्तम बिल्कुल तेयार हो गया इसमें पान के पत्ते को अच्छे से फूल गया है मैं इसको पलट रहे हूं कि इसमें हम लोगोंने चावल का अटा डाला है वह काफी क्रिस्पी कर देगा अगर कभी पान का पत्ता ही आपका गीला हो जाए फ्राय करने के बाद यह सॉप्ट हो जाता आप इसको दुबारा प्राय कर सकते हैं वैसे म कि एक बार ठंडा करके निकाल लीजिए वहार मतार और इसके बाद इसको आप दुबारा बैटर में डिप करके दुबारा फ्राय करें तो काफी देर तक दो से तिन दिन तक क्रच्छी रहे गाई यह देखिए पान का पत्ता हमारा बिल्कुल ख्रिस्पी हो गया है अभी मै क्यों मैं दो सब्सक्राइब आततर राय थे यह राय पूरा करई जांगओ अदर सॉपज़ने देखिए कि一下 क्रंश्य आघ्र हम इसको काटके भी सक्टवकर सक्ते हैं और पूरा हम आधर सmostल आप आधर कख़ें जितना आपको सब्प करना है आप उचना कर लें मैं अपी तेल पीसी सब्प कर दे हूँ इधर मेरा दूसरा पक्ता त्यार हो रहा है जो दही आलू वाली त्यार की थी वो मैं इसके उपर डाल रहे हूँ काफी अच्छी दही टेस्टी त्यार हो जाती है यह आलू के साथ इसके उपर में डाल रहे हूँ इमली की चट्नी थोड़ी सी बूंदी थोड़ा सा नंकीन आप अगर स्पाइसी खाते हैं तो उपर से हरी मेज़ डाल सकते हैं बारिक कजिवे यह हमारी पांचा ट्रेली होग कि पान की चात्रे डिये डाल सकते मैंनी पर मेरे कोई पसंद करता तो मैंने नहीं डाला है इस रेसिपे के लिए टिप्स यह है कि यह अगर कभी सॉप्ट हो जाए तो दुबारा आप डिफ्राइ भी कर सकते हैं या फिर आप इसको दुबारा बैटर में डिप करके भी आप हैं यहीं कर